हेलो बच्चा पार्टी, और सब कैसे हो? बढ़िया। तो आज अपन लोग बेटा बात करेंगे लाइट चैप्टर का अगला वीडियो, जिसमें आपको पढ़ाऊँगा मैं कॉन्वेक्स लेंस से मिरर से, कॉन्वेक्स लेंस से जो आपकी इमेजेस हैं उनको कैसे ऑब्टेन करेंगे आप लोग, ठीक है ना। कॉन्वेक्स लेंस, ओके, किससे बात करेंगे अपन लोग? कॉन्वेक्स लेंस से, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ रूल्स हैं, तो अगर मैं रूल की बात करूँ फर्स्ट रूल की, तो जो पहला रूल है बेटा आपका वो है, देखिए कॉन्वेक्स लेंस पिछले वीडियो में आप लोग जान चुके हैं। ये जो लेंसेज होते हैं बेटा, इन्हें अपन लोग बोलते हैं कॉन्वेक्स लेंस, ठीक है। ये कहलाता था प्रिंसिपल एक्सिस, और जो मिड पॉइंट होता है उसे हम कहते थे ऑप्टिकल सेंटर ओ, ठीक है ना।
स्विच ऑफ कर दो।
यहाँ पे कहीं फोकस होता है एफ वन और दूसरा फोकस होता है आपका एफ टू, ये सी वन और ये आपका सी टू। ओके, देखो पहला रूल क्या कहता है, अगर कोई भी लाइट रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आती है बेटा, कैसी आती है? पैरेलल, तो वो आफ्टर रिफ्रैक्शन किससे जाएगी? फोकस से। तो ये आपका जो दूसरी साइड फोकस होगा उससे चली जाएगी। यानी कोई भी light ray parallel to principal axis आएगी, आफ्टर रिफ्रैक्शन किससे जाएगी? जो दूसरी साइड का फोकस होगा, क्योंकि ये जो लेंस होता है आपका कॉन्वेक्स, ये होता है आपका कन्वर्जिंग टाइप का। कैसा होता है? कन्वर्जिंग टाइप का लेंस होता है, ठीक है ना। कन्वर्जिंग लेंस है, कैसा आपका? Converging lens. Okay, rule second देखिए आप, रूल सेकंड, रूल सेकंड क्या कहता है बेटा कि अगर कोई भी लाइट रे कॉन्वेक्स लेंस के फोकस पर गिरती है, किस पर गिरती है? फोकस पर, तो इस लेंस से, इस लेंस से पास होने के बाद पैरेलल हो जाएगी प्रिंसिपल एक्सिस के, ठीक है ना। तो ये कोई लाइट रे आई, ये फोकस से आई, और आफ्टर रिफ्रैक्शन ये कैसी हो जाएगी आपकी? पैरेलल, ठीक है। ये ऑप्टिकल सेंटर वो है आपका। ओके, रूल थर्ड देखिए, रूल थर्ड क्या कहता है आपका? रूल जो थर्ड है वो कहता है आपका कोई भी लाइट रे, कोई भी लाइट रे आपकी अगर ऑप्टिकल सेंटर ओ से जाएगी, किससे जाएगी? ऑप्टिकल सेंटर ओ से। तो बिना किसी डेविएशन के, मीन्स अगर डेविएशन होगा तो नेग्लिजिबल डेविएशन होगा, बिल्कुल बहुत कम, ठीक है ना, नेग्लिजिबल डेविएशन होगा उसमें। यानी कोई भी लाइट रे, अगर मैं आपसे यही कहूँ कि ये लाइट रे आई आपकी ऑप्टिकल सेंटर ओ पे, तो वो आफ्टर रिफ्लेक्शन कैसी जाएगी? एकदम स्ट्रेट जाएगी बिना किसी डेविएशन के, मीन्स नेग्लिजिबल डेविएशन के, ठीक है। और फिजिक्स में आप जानते हो नेग्लिजिबल को हम लोग एकदम मानते ही नहीं है कुछ भी। ओके, तो ये आपके तीन रूल हैं। इन तीन रूल से आपकी छः इमेज बनेंगी, ठीक है ना, कितनी? छः इमेज बनेंगी। तो बात करते हैं अब इमेज की। तो image formation by convex lens, ठीक है ना, किसकी बात करते हैं? Image formation by convex lens. और कॉन्वेक्स लेंस कैसा होता है आपका? कन्वर्जिंग टाइप का। Image formation by convex lens. Okay, तो इसमें आपका कि जब हमारा ऑब्जेक्ट कहाँ रखा गया है? इन्फिनिटी पे, means case first, case first जो है आपका वो मैं ले रहा हूँ ऑब्जेक्ट प्लेस्ड एट इन्फिनिटी। कहाँ रखा है हमने? इन्फिनिटी पर रखा हुआ है बेटा ऑब्जेक्ट को, ठीक है ना, इन्फिनिटी पर रखा है। तो इमेज कहाँ बनेगी ज़रा समझिए। ये है हमारा कॉन्वेक्स लेंस, ये हो गई हमारी प्रिंसिपल एक्सिस, ये हो गया आपका ऑप्टिकल सेंटर ओ, ये मैंने मान लिया फर्स्ट फोकस, ये हो गया आपका ट्वाइस ऑफ फर्स्ट फोकस। याद रखिएगा जो मैंने सी वन माना उसको आप two F one, C two को two F two, two F one, two F two मानेंगे, ठीक है ना, two F two, two F one, ये भी आप मान सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात इसमें नहीं है। इधर हमने ले लिया आपका एफ टू, तो सी टू हो जाएगा हमारा टू एफ टू, ठीक है, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ऑब्जेक्ट का रखा हुआ आपका इन्फिनिटी पे, तो इन्फिनिटी तो किसी ने देखा नहीं है, तो यहाँ कहीं मान लिया रखा हुआ है, तो ये रे जो आएंगी पैरेलल प्रिंसिपल एक्सिस के, अभी मैंने बताया था रूल फर्स्ट कहाँ से आएंगी, फोकस से।
पैरेलल आएंगी, कहाँ से आएंगी, फोकस से। तो ये दोनों रेज कहाँ से पे मीट कर रही हैं आपकी, फोकस पर। किस पर मीट कर रही है बेटा, फोकस पर, ठीक है। रियल मीटिंग हो रही है तो इस वजह से ये होगा आपका रियल, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं इमेज की, तो इमेज जो बनेगा आपका वो बनेगा पहला point at focus F two, ठीक है, एफ टू पे बनना है, समझ में आ रहा होगा। दूसरे पॉइंट की अगर हम बात करें तो वो है आपका रियल, और मैंने आपको बताया है जब भी रियल होगा तो हमेशा उल्टा होगा, तो मीन्स कैसा होगा आपका, इन्वर्टेड। और देखिए आपका कैसा है, बहुत ही छोटा है, तो हमने बोल दिया डिमिनाइज्ड या पॉइंट साइज्ड, डिमिनाइज्ड, ठीक है। इस कंडीशन में आपको साइन कन्वेंशन यहाँ पर साथ के साथ बताते चल रहा हूँ। वैसे मैंने एक वीडियो डाला हुआ है साइन कन्वेंशन का, आप उसको भी देख सकते हैं। हमेशा यू कैसा लेते थे हम, नेगेटिव बेटा बी, और जो आपकी फोकल लेंथ एफ है वो कैसे होंगे आपके, पॉजिटिव। कैसे होंगे, पॉजिटिव। फिर समझ लिए क्यों होंगे, रे आपका इधर से इधर जा रहा है और आप ऑप्टिकल सेंटर से दूर यहाँ भी इधर मेजर कर रहे हैं, इस वजह से आपका जो बी है यानी कि इमेज डिस्टेंस यहाँ से यहाँ तक का ये जो फोकल लेंथ है वही आपका इमेज डिस्टेंस है, तो दोनों पॉजिटिव होंगे। जबकि आपका यू जो है वो इधर है आपका, तो यू यहाँ पे इनफाइनाइट है, तो वो कैसा होगा, नेगेटिव, ठीक है ना। बात समझ में आपके आ गई होगी। अब यहाँ पे देखिएगा केस सेकंड, तो केस सेकंड जो है वो है आपका, अब आपने ऑब्जेक्ट जो रखा है वो रखा है between optical centre O and focus F one. अभी जो आपने ऑब्जेक्ट रखा है वो रखा है ऑप्टिकल सेंटर ओ और एफ वन के बीच में, ये मैंने डाल दिया प्रिंसिपल एक्सिस। मैं अंदाज से डाल रहा हूँ, आप लोग कोशिश करना बीच से ही डालें। ये ऑप्टिकल सेंटर ओ हो गया, ये आपका एफ वन ले लिया, तो यहाँ पे आपका कहीं टू एफ वन होगा। मैं अंदाज से ले रहा हूँ, आप पेपर में अंदाज से ही ले लेना, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। कभी-कभी ऐसा होता है कि रे डायग्राम भी कंप्लीट करने के लिए आया था, तो ऑब्जेक्ट जो रखा गया है वो इस केस में कहाँ रखा है हम लोगों ने, यहाँ पे ऑप्टिकल सेंटर ओ, यानी कि मैं यहाँ पे डाले दे रहा हूँ heading object between optical centre O and F one, ठीक। तो ये आपका ऑब्जेक्ट है। मैंने कहा था आपसे जो जो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आएगी रे वो आफ्टर रिफ्रैक्शन कहाँ से आएगी, फोकस से। तो मैंने ये फोकस से पास करा दी, ये चली गई होगी रे फोकस से। दूसरी रे मैंने आपसे कहा था जो ऑप्टिकल सेंटर ओ पे आएगी ना वो बिना किसी डेविएशन के, बहुत नेग्लिजिबल डेविएशन देती हुई स्ट्रेट चली जाएगी। तो देखिए आप यहाँ देख रहे होंगे ये दोनों जो रेज हैं वो डाइवर्ज हो रही हैं बेटा, ये क्या कहीं मिलेंगी? नहीं मिलेंगी ना, क्योंकि ये क्या हो रही हैं, डाइवर्ज हो रही हैं। तो ये कहाँ मिलेंगी, तो हम इनको बैकवर्ड प्रोड्यूस करके देखते हैं। तो मैंने ये बैकवर्ड प्रोड्यूस किया तो मैंने देखा ये यहाँ कहीं मीट कर गई। तो जो आपका इमेज बना वो किधर बना, same side as that of object. ये है आपका ऑब्जेक्ट, नाम दे दिया मैंने ए बी, ठीक है, मैं इसको नाम दे दे रहा हूँ, दूसरा पेन यूज कर रहा हूँ। ए बी है आपका ऑब्जेक्ट, ठीक है ना, ए बी आपका ऑब्जेक्ट हो गया। और आपकी जो इमेज है वो सेम साइड ऑफ ऑब्जेक्ट है, इसको मान ले रहे हैं ए डैश और बी डैश, ठीक है। ये आप देख रहे होंगे लाइन पे आ रहा है ए डैश, बट कोई दिक्कत नहीं, स्टार्टिंग से वीडियो देख रहे हो तो आपको सब समझ में आ रहा होगा इजीली। तो अगर मैं लिखूँ बेटा इसकी इमेज की सिचुएशंस के बारे में, तो पहले हम लिखेंगे लोकेशन। तो पहला पॉइंट जो है वो है आपका same side as that of object, same side as that of object, okay. यहाँ तक आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। दूसरा पॉइंट देखिएगा ज़रा आप। अब अगर हम बेटा इसके नेचर की बात करें तो कैसी है आपकी, सीधी है। तो मैंने बोला था रियल कन्वर्जेंस से तो नहीं बननी, बैकवर्ड प्रोड्यूस किया मीन्स रेज को डॉट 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 करके हम बैकवर्ड लेकर आ रहे हैं, तो इमेजिनरी डॉट्स हैं ये। तो कैसी होगी आपकी, वर्चुअल, ठीक है, कैसी होगी आपकी, वर्चुअल। तीसरा मैंने बोला जब भी वर्चुअल होगी तो आपका सीधी होगी, मीन्स इरेक्ट। वर्चुअल के साथ कैसी होगी हमेशा इरेक्ट। और जो फोर्थ पॉइंट है इस इमेज का वो होएगा आपका साइज कैसा है इसका, बड़ा एनलार्ज, कैसा है, एनलार्ज। इस केस में बेटा आपका देखिए यू भी रे इधर जा रही हैं, रे इधर हैं और हम मेजर इधर कर रहे हैं ऑप्टिकल सेंटर से, तो U and B are negative, जबकि एफ कैसा होगा आपका, एफ इज पॉजिटिव, ठीक है। बात यहाँ तक आपके सभी की क्लियर हो गई होगी। स्क्रीनशॉट लेना है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब मैं बात करूँगा केस थर्ड की, ठीक है ना, किसकी, केस थर्ड की। तो केस थर्ड मैं यहाँ करूँगा, देखिए अब है आपका केस थर्ड।
हेडिंग लगा लो केस थर्ड। ओके, अब देखो बेटा केस थर्ड में मैं आपका ऑब्जेक्ट रख रहा हूँ, object placed at F one. अब हमने ऑब्जेक्ट कहाँ प्लेस कर दिया है, एफ वन पर। तो वही कहानी फिर से एक बार दोहरा दो। एक लेंस लिया कैसा, कन्वर्जिंग या कॉन्वेक्स, ये हमने डाली यहाँ पे प्रिंसिपल एक्सिस। ओके, ये मैंने कहीं एफ वन मान लिया होगा, तो यहाँ कहीं मैंने टू एफ वन माना होगा बेटा। ये आपका एफ टू मान लिया, तो यहाँ पे कहीं हमने टू एफ टू माना होगा। ओके ठीक, ये ऑप्टिकल सेंटर आपका ओ हो जाता है। ओके चलिए देखिए अब आगे। अब ऑब्जेक्ट कहाँ रखा है आपने, ऑप्टिकल सेंटर ओ पर, वो फोकस एफ पर, सॉरी फोकस एफ पर रखा है। रे पहली जो पैरेलल आई वो आफ्टर रिफ्लेक्शन किससे जाएगी, फोकस से। किससे जाएगी, फोकस से जाएगी। तो ये फोकस से गुजार दी भाई। ओके, दूसरी कहाँ से डालेंगे, ऑप्टिकल सेंटर ओ से, ये सीधी जाएगी। तो आप देख रहे होंगे क्या ये रे इधर मिलेंगी पीछे की साइड, नहीं, तो ये यहाँ कहीं मिलेंगी, तो कहाँ जाके मिलेंगी, ये मान लीजिए हमने इन्फिनिटी, जो कि आपने देखा ही नहीं है, ठीक है, इन्फिनिटी आपने देखा ही नहीं है, तो इन्फिनिटी पे मीट करेंगी। तो मैं इमेज के बारे में लिख रहा हूँ। पहला पॉइंट, सभी में चार पॉइंट निकालेंगे एट इन्फिनिटी, ठीक है। दूसरा देखिए आपका इस तरह बनना है, ठीक है, ऑब्जेक्ट से दूर बनना है, ठीक है, और प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे कहीं बनेगी तो आपकी रियल है, रियल है तो प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे मीन्स उल्टी बनेगी, तो आपका तीसरा पॉइंट हो गया इन्वर्टेड, इन्वर्टेड। बेटा जो आपका फोर्थ पॉइंट है वो है आपका साइज बहुत बड़ा, एनलार्ज्ड या हाईली मैग्नीफाइड, जो आपको अच्छा लगे। यहाँ पर यू आपका नेगेटिव होगा, बी और एफ आपके पॉजिटिव होंगे। कैसे होंगे, पॉजिटिव। तो यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए, ना आई होगी। तो ये चीज़ आपके समझ में आ गई होगी सभी के। अब बेटा जो मैं नेक्स्ट केस है वो है आपका केस फोर्थ, तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो आप सभी, ठीक है, ले लीजिए। चलिए आगे बात करते हैं अब।
Next, okay, case fourth. Case fourth क्या कह रहा है आपका? तो मैंने मान लिया केस फोर्थ, ठीक है ना। अब हम ऑब्जेक्ट जो रखेंगे वो रखेंगे between F two, F one and two F one. Object between F one and two F one, okay, रख दीजिए। ये हो गया आपका convex lens, ये हो गया आपकी principal axis, optical centre O, F one, two F one, F two, two F two, ठीक है। ये दूरी कुछ ज़्यादा लग रही है बट कोई नहीं, चलिए ऑब्जेक्ट रख दीजिए। ये हमने रख दिया ऑब्जेक्ट, ये कोई रखा हमारा ऑब्जेक्ट, ठीक है। वही का काम करना आपको, पहली रे हेड से आएगी, आफ्टर रिफ्रैक्शन किससे आएगी, फोकस से, फोकस से भी गुजार दी। दूसरी रे ऑप्टिकल सेंटर ओ पर आएगी और सीधी जाएगी नेग्लिजिबल डेविएशन से। ये जो बनी इमेज वो आपकी यहाँ कहीं बनी होगी, ठीक है। तो ये हो गया आपका ए और बी, ये हो गया आपका बी डैश और ए डैश, ठीक है ना, बी डैश और ए डैश। आप देख रहे होंगे जो इमेज की कहानी है, इमेज जो आपको नजर आ रही है ए डैश बी डैश उल्टी है, मीन्स रियल है, और ये आपका two F two F, two F two यहाँ पे था आपका बियॉन्ड टू एफ टू बन रही है। तो पहला कंडीशन क्या है उसकी, लोकेशन, तो हम कहाँ लिखेंगे beyond two F two, okay. Case second जो होगा आपका, इसमें पॉइंट सेकंड जो है वो है आपकी रियल। उसके बाद थर्ड जो है तो रियल के साथ मैंने हमेशा क्या बताया आपको, इन्वर्टेड। फोर्थ है आपका साइज, देखिए आप साइज देखिएगा, ये साइज और ये साइज दोनों में अंतर है, ये वाला साइज बड़ा है ये छोटा है, मीन्स एनलार्ज्ड, ओके। वही सिचुएशन, you आपका नेगेटिव, बी एंड एफ आपके पॉजिटिव, ओके। केस फिफ्थ, और केस फिफ्थ जो है बेटा वो आपका मोस्ट इम्पोर्टेंट लेके चलेंगे अपन लोग। केस फिफ्थ, मोस्ट important. और इससे पहले जो केस है आपका ये वाला सेकंड, ये जो मैंने करवाया इसे भी आप लोग डाल लीजिए इम्पोर्टेंट, बहुत बार पूछा गया, ठीक है ना। केस सेकंड और केस फिफ्थ दोनों ही मैं इंपॉर्टेंट डाल दिए, केस ऊपर नीचे हो सकते हैं बट सिचुएशन आप समझिएगा। अब मैं जो ऑब्जेक्ट रख रहा हूँ बेटा वो रख रहा हूँ आपका at two F one, object at two F one, okay. वही काम क्या लेंगे, सबसे पहले लेंस ले लिया, क्या डालेंगे प्रिंसिपल एक्सिस, बीच का point O, F one, two F one, F two. अब देखिए मैंने टू एफ टू नहीं माना है आपका, ठीक है, मैं आपको पहले ही बता रहा हूँ आप एग्जाम में भी टू एफ टू नहीं मानेंगे, इमेज आपकी बनेगी। देखिएगा हमने रखा है object two F one, A इसको नाम दिया, बी इसके फुट जो भी हैं उनको नाम दे दिया लोअर पार्ट। पैरेलल आएगी, किससे आएगी आपकी फोकस से, फोकस से चली गई, ठीक है ना। उसके बाद आपकी ऑप्टिकल सेंटर से आएगी और जिस पॉइंट पे काटेगी उसी पॉइंट पे क्या बन जाएगी आपकी इमेज। तो आपकी यहाँ कहीं काट रही है ये, ठीक है, तो इस पॉइंट पे आपकी बन गई इमेज, ओके। तो आपकी यहीं पे मैं मान ले रहा हूँ आपका टू एफ टू। तो इस केस में बेटा हमेशा याद रखिएगा, थोड़ा सा आगे पीछे हो जाता क्योंकि मेजरमेंट नहीं किया, बट आपको मैं बता दे रहा हूँ जो इमेज बनेगी वो आपकी टू एफ टू पे बनेगी जब टू एफ वन पर आप ऑब्जेक्ट रखोगे। जैसे कॉनकेव मिरर में जब हम ऑब्जेक्ट को रखते थे सेंटर ऑफ कर्वेचर सी पर, तो उसकी रियल एंड इन्वर्टेड इमेज का बनती थी ऑप्टिकल सेंटर सी पर सेम साइज। तो जो इमेज की सिचुएशंस हैं उसकी अगर हम बात करें तो पहला क्या है, एट टू एफ टू, ठीक है। उसके बाद सेकंड पॉइंट है आपका रियल, देख रहे होंगे आप, ये है आपका ए डैश, ये है आपका ए डैश और ये है आपका बी डैश। ए डैश नीचे आ गया प्रिंसिपल एक्सिस के और ऑब्जेक्ट में ए ऊपर था। थर्ड पॉइंट रियल है तो कैसी होगी, इन्वर्टेड। और फोर्थ पॉइंट हो गया आपका inverted same size as that of object, same size as that of object. Okay, clear. Next case है आपका सिक्स्थ केस, सिक्स्थ। ओके, अब object placed beyond two F one, two F one के भी इधर, बियॉन्ड टू टू एफ वन के पीछे, ठीक है ना। वही काम करना है हमें फिर से एक बार। क्या लेंगे सबसे पहले अपन लोग, convex lens ले लिया, प्रिंसिपल एक्सिस ऑप्टिकल सेंटर हो, F one two F one F two two F two, ठीक है। ऑब्जेक्ट कहाँ रखा है आपका, beyond two F one A और बी। लाइट रे पैरेलल आई, आफ्टर रिफ्लेक्शन फोकस से जाएगी, ठीक है। ऑप्टिकल सेंटर ऊपर आई, जिस पॉइंट पर इंटरसेक्ट करेगी उसी पॉइंट पर क्या बनेगी, image B dash A dash, ये इमेज बन गई। तो अगर हम इमेज की सिचुएशन देखें, इमेज, तो इमेज जो बना है वो कहाँ बना है आपका, पहला case between F two and two F two, ठीक है। दूसरा पॉइंट रियल है बेटा क्योंकि ए डैश नीचे है, प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे आ रहा है हेड उसका। थर्ड पॉइंट जो है आपका रियल होगी तो कैसी होगी, इन्वर्टेड। उसके बाद आप साइज में दिखाई खुद से ही दे रहा होगा, छोटा है तो डिमिनाइज्ड या स्मॉल साइज, ठीक है ना। साइज देखिए आपको ये बड़ा है एरो और ये छोटा है, ठीक है ना, तो ज़्यादा अंतर नहीं है। और वही कंडीशन, you जो है वो आपका नेगेटिव, बी और एफ आपके फोकल लेंथ पॉजिटिव। यहाँ पर भी यू जो था वो आपका नेगेटिव था और आपका बी कॉमा एफ जो है वो आपके पॉजिटिव हैं। यू को ऑब्जेक्ट डिस्टेंस कहेंगे, बी को इमेज डिस्टेंस कहेंगे और एफ को फोकल लेंथ कहेंगे। तो ये बेटा छः केसेस आज आपने स्टडी किए। छः में मैंने बताया केस नंबर सेकंड और केस नंबर फिफ्थ जो है वो आपका मोस्ट इम्पोर्टेंट है। केस नंबर सिक्स भी कई बार पूछा गया है। न्यूमेरिकल करवाऊंगा मैं इसके नेक्स्ट वीडियो में। तब तक खुश रहो, अपना ध्यान रखो और एग्जाम की बहुत मेहनत से प्रिपरेशन करते रहिए। Good night, take care.